बहिया मेरी अलुपैज की दुकाना अलुपैज अतरग लसन की और पिखले एक तारिक से यहाँ पर गाड़ा नहीं आ रही है उससे भाव पर बहुत ज्यादा असर हो रहा है माल आरा नहीं है और जो भी माल बचा हुआ है वो उनको ज्यादा भाव में बेचना पड़ रहा है क्योंकि आवक ही नहीं है मालों की ना गाड़ी को आने दे रहे हैं ना कई बहुत असर पड़ेगा दस रुपे कीचित उनको 20 रुपे किलो में लेना ही पड़ेगा उनकी भी अता है मूशन को पर आएगे नहीं है उसक ज्यादा भाव में विच नहीं पड़ेगा जो भी वच्चा माल रहे हैं केंद्रा सरकार लियो यह पूरा असर जो ड्रावर का दिख रहा है कि सब्जी मंडी के उपर पूरा असर दिख रहा है कि आपर ट्रॉक हो गए आवाजाओ कभी कम हो गई है किख नवी में बढ़ गया है कि करके आज जो बंद का असर यहां पर दिख रहा है कि संक्षन बहुत संक्षन बहर काव से बहुत कम आई है मेरे को यहां गाड़ी में गाड़ी लेके आया हुए घंजम गलत हैं एक्जम गाड़ी हुआ लोकल भी और बहार से समल्लो देशावर से आलुगे से आरा है यूटी से आरा है जारी महराथ से यह सब पुरा रुख गया है और मेरे खाल से दो या तीन दिन का स्टाउक बचा हुआ है अगर दो तीन दिन गाड़िया नहीं आ पाई तो यहां पर बहुत साटेज मारे पास और मंडियों में भी समझ लो यहां से सो देड़ सो छोटी बड़ी गाड़िया जो जाती थी उन लोगों का भी आना बांद हो चुका है तो अभी हाला तैसे है कि यहां पर कारोबार एकदम मैंने चक्का जानकों जैसे डेट पड़ा हुआ है सामन्य लोग को भी इसकी परिशानी होगी है बहुत परिशानी जाएगी आगे यह रेट में भी कुछ बड़ोतरी हो गई है माल की साटेज रने से जगह पे भी बहुत टाइट हो चुका है सब मंडिया खाली हो चुकी अब दिरे दिरे और आवाग बिलकुल रुकी हुई ह केंद्र सासन यानि एक नविंग कायदा लागु के लेला है याचा विरोधात वहान चालाकाना कामबन अनुलन शुरू के लेला है आज या कामबन अनुलन चा दूसरा दिवस आहे याचा फटका सर्व सामन्य लोकन ना बसला है बन पुकारल्या मुडे ठिक टिकानी थामली आये। साइट पठान TV9 मराथी गोंदिया झाल